करीब 30 लाग से ज्यादा बच्चों की 2015 में कुपोशन के कारण मृत्यू हुई थी विश्यो के कुपोशित बच्चों के एक तिहाई से अधिक बच्चे भारत में ही रहते हैं भारत में करीब 45 प्रतीशत 5 साल से कम आयू के बच्चे अपने उम्र से कम वजन के हैं और इनहीं में से 70 प्रतीशत से ज्यादा बच्चों में खुन की कमी भी पाई जाती हैं हमारे बिहार में आधे से जादा बच्चे कुपोशत हैं और कुपोशन के कारण से ही इन चोटे बच्चों की मित्यू भी होती है कुपोशन का एक एहम कारण है खाने में विविन्ता ना होना केवल 8% के 6-23 महीने के बच्चों को पोशन युक्त खाना मिल पाता है क्यूंकि अक्सर माताओं को उनके बच्चों के लिए जरूरी सही पोशन युक्त खाने की जानकारी नहीं रहती तो आईए आज हम आहर विविन्ता और पोशन युक्त खाने के बारे में चर्चा करें और अपने बच्चों में को पोशन को मिटाएं रेनी दिदी हैं घर पर अरे सुमन बड़ी परिसान लग रहे हैं यह क्या हुआ हाँ पर्शान तो हाँ बच्चा का बजन जो तेजी से घट रहा है इसलिए अगन बाड़ी दिदी से मिलने आई हुआ तु चिंता नहीं कर रहा हुआ अगन बाड़ी जयला तयार हो रुखना तब तक थोड़ा सा आराम से हाँ बैठ रहा अर्योरे नुद्धी बाहर आईए आप से सुमन मिलने आई है बस आ रहे हुँ तयार हो चुकी हूँ अच्छा सुमन बच्चा क्या अगन बाड़ी लेगा लूँ यहां गये तो दो-चार महीना पहले कल जाएंगे ठीका करवाने के लिए इसकी दादी जो कहती है वही तो खिलाते है दाल चाबल खिचुड़ी और बिस्कुटी तो खाता है नहीं सुमन खालीगी सब नहीं सुमन यह सब खिलाओगी तो सिर्फ नहीं होगा अरे रेनु डिदी आईये आपी का इंतेजार कर रहा थे मैंने सुना तुम दोनों की बात तो बताईये क्या करूं मैं तो बहुत परसान है अच्छा तुम आहीं गे लो अपता चला आंगनवाडी पर ओड़ी चीज पर आज चर्चा कर भी ठीका को कंचन हम आवा यांगनवाडी से देख लें ठीका को जा आज के बैठा के भी शाय ने पाता हा को ना हाँ दीदी पाता हाँ हाँ छोटा छोटा बच्चा के खान पान कर चर्चा कहल जीते हैं अब ताहो तो अपन बच्वा के कोची कोची खाइला दे हो मैं अपनी बेटी को दाल चावल खिच्डी और रोटी सबसी आच्या थे खिलाते हैं आपन बच्वा बीजिर भर दूद हूश्टी खिल टी अब कभी डाल भातक खिच्डी पपा के खिला डै तू बच्क्वा के खिलावेग पहुत टीदीर्वा एं लेकिन भाने में बहुत दिककरता है को फुर्षी है इन अब हम लेको आप होते हैं को इनके विक मड़ें विक्त नतर्य ने के लिए इन आप लुग को देखाते हैं और यह हैं कर आपको खाना के लॉन रानके कर आए है हाथ उतना समान ले करके आया हूं दिदी हम ठीक है कि दिदी बढ़ते बच्चों के संपूर्न मांसी का और सरीरिक विकास जन से दो साल तक बहुत तेजी से होता है और इस विकास के लिए उनको पौश्टी कहार देना बहुत जरूरी है के लिए उनके खाने में कम से कम चार साधारन खादे समूर सामिल करना जरूरी है जैसे दाल का समूर अनाज का समूर आदे ऐसे तो समाने साथ समू होते हैं और हमें अपने खाने में साथ खाद समू सामिल करना चाहिए और छोटे बच्चे के खाने में साथ खाद समू सामिल करना जोगी है अच्छा क्या क्या दिदी? बच्चों के विकास के लिए ठाने में ये सब चीज सामिल करना बहुत जरूरी है देखे दिपहला समू अनाज का समू होता है जिसे बच्चे के सरीर को ताकत मिलता है और दिमाग भी तेज होता है आप अनाज में बच्चों को देखिए चावल, गेहूं या मक्का करोटी आधी दे सकते हैं अच्छा दूसरा खास समू के आई दिदी हाँ बताते हूं दूसरा समू में आता है दाल और फलियों का परिवार देखिए दिदी जैसे मसूर दाल राहर दाल मूं दाल राजमा चनादाल, मटर, सोयविन, लोबिया, छोले, आधी दे सकते हैं इन सब चीजों से बच्चों के सरीर के मान स्पेशी का सही तरीके से विद्धी होता है हाँ लेकिन याद रहे दाल का पानी नहीं गाहा दाल पिलाना है नहीं तो बच्चों का जल्दी पेट भर जाएगा और उनका पोसर भी नहीं मिल पाएगा अच्छा दिद्धी आज से हम अपने मुन्ने को दाल का पानी नहीं पिलाएंगे ठीक समझे दिद्धी अच्छा एज तीसरा समू हरे पत्यदार साग सब्जी आ समू है हमारे घर के आसपास इतने परकार के साग होते हैं जैसे सहजन का साग सरसो का साग पालक डाल साग आदे चवथा समू है दिदी और अनिन फल सब्जी का समूझे और ये रगग रगग फल सब्जी क्या होते हैं देखो दिदी हमें बच्चे को हर तरह के फल सब्जी देना चाहिए लेकिन लाल पीली या नरंगी फल सब्जी में कुछ अलग ही पोशन होता है ओ क्या दिदी लाल पीली नरंगी फल सब्जी जैसे केला, पपीता, आम, गाजा, टमाटर, कद्धू, चुकंदर आदे आथ में खटे फल जैसे संत्रा मौसन्मी आदे सेर बच्चों में रोग पतिरोधक चंता बढ़ता है और वे कंद इमार परते हैं तो जाबा तेजी से बढ़ते हैं साथ में उनकी आखों को भी ताकत मिलता है अरे बाद दिदी पाच्मा समूम बता दिजिये और पाच्मा समूम है मास मच्छी का समूम है मास मच्छी दिदी जितनी छोटों बच्चों को मास मच्छी देंगे तो खाएगा कैसे दिदी रे दिदी बच्चों को मीट देने से उनके सरीर के मानस्पेशी की बीर्दी होती है और साथ में उनको आईरन भी मिलता है जिससे हमारे सरीर में खून भी बनता है और इसे बच्चों की हड़ी भी बशती है अजर मास में अच्छी दे रहें तो अच्छे से मसल के दिजिएगा आप मुन्ने को अंडा भी मसल कर दे सकते हैं लेकिन हम तो सकाहारी हैं दिदी अब बच्चे को शाकाहारी भोजन में ये सब दे सकते हैं अच्छा दिदी आखरी सात्वा समू हैं अच्छा दोसे बने हुए चीजों का समू इसमें आप मुन्ने को दही, मक्षन, पनीर, खोया, आदी दे सकते हैं इससे उसकी हड़ी तो मजबूत होगी शाक में ताकत भी मिलेगा हाँ दीदी आपने तो बहुत अच्छी जानकारी दी हमें ये सब तो हमें पहले से पता नहीं था याद रहे दीदी बच्चों को इन समू में से दीन के हर आहार में कम से कम चार खाग शामू सामिल करना चाहिए साथ में ग्यी या तेल मिलाने से बच्चे पाकत ही मिलता है और खाने में आयोडीन नमक कहीं उतियोग करें ताकी उनका मांसिक मिसास भी तेजी से हो अरे सेव का दीदी, आप जो बात बताएं, वो बहुत तो लगदायक लग रहा है हाँ दीदी, अब मैं तो अपने मुलने को सारे समुन से ही खाना खिलाओंगी तबी तो मेरा मुलना तंदुरुस्तार दिमाग से भी तेज होगा हाँ दीदी, ये सब चीजे तो असाने से हमारे जाओं में साव मिलती है और कुछ फाल सर जी, हम अपने घर में भी तो उगा सकते हैं इसको हम किचिन गार्डन भी कहते हैं तो आपके पैसे के वीज अचत होगी और बाबू भी तंदुरूस होगा ठीक है दीदी बस ये धियान रहे दीदी कि आपका मुन्ना बढ़ रहा है इसलिए इसको बहुत धिरच के साथ खिलाना पड़ेगा नहीं तो इसको खाने का इच्छा नहीं होगा और रोज कोशिस करें कि एक नए चीज खिलाएं ताकि आप भी तसन और नापसन उसका जान सकें और जब वो बड़ा होगा तो ज्यादा चीजों में उसकी रूची रहेगी ठीक है दीदी और एक बार दीदी बच्चे को ये सब खाने के साथ साथ दो साल तक अपना दूद भी देना है और कितनी बार खाना खिलाना है ये तो आपको पहली से भी पता है आप धियाद रहे जब आपका बच्चा बिमार हो ज़्यादा खिलाएं कं नहीं और एक आखरी बात जरूरी दीदी खाना बनाने और खाने से पहले अच्छे से सावन से हाथ दोना और एक बार त्याओर दीदी साख सबजी को अच्छे से दो कर रखे आवसाब बरतन में खाना पका कर रखें हाँ जिदी अपसे अपने मुन्ने को ऐसा ही खाना खिलाएंगे जैसे आप बोने को हाँ जिदी हम भी और अरब मुना भी तंद्रूस्त होगा जन जन तक संदेश पहुचाएं को फोसन दूर भगाएं सात भी मा से दूर के अलाबा उपर यहार खिलाएं ओ दी दी भूलने जाना किचली खूब खिलाना ओ दी दी भूलने जाना दली खूब खिलाना किचली खिलाना दली खिलाना खिलाना हरी पती धर सब जी खिचिरी खिलाना, दलिया खिलाना, खिलाना, हरी पति दर सब जी, अंडा किलाना, मचली खिलाना, दो सल्त गस्तन पान भिकराना, ओ दी दी भूल न जाना दलिया खिचिरी खूब खिलाना, ओ दी दी भूल न जाना दलिया खिचिरी खूब खिलाना, दूध पिलाना, सैंत्र खिलाना, खिलाना, केल चुकंदर दूध पिलाना, सैंत्र खिलाना, खिलाना, केल चुकंदर ओ दी दी भूल न जाना कदू टमाटर खूब खिलाना, ओ दी दी भूल न जाना टमाटर खूब खिलाना, जन जन तक संदेश पहुचाएं, कुपो सन दूर भगाएं, सात विमासे दूध के अलाबा उपरियार खिलाना, ओ दी दी भूल न जाना दलिया खिचिरी खूब खिलाना, ओ दी दी भूल न जाना